बॉलिवोट नगरी में बहुत से सितारे ऐसे हैं चो रातो रात इंडस्ट्री से गायब हो गए। में 16 नवंबर 1963 में पैदा हुई मिनाक्षी शिशादरी का असली नाम शशिकला शिशादरी था। फिल्मों में आने के लिए उन्होंने मिनाक्षी नाम रखा। क्योंकि एक शशिकला पहले से ही इंडस्ट्री में मौजूद थी। नहीं नहीं चाहती थी। लेकिन तब तक वो सुभाज गई का मन मौह चुकी थी। हाला कि मिनाक्षी तैयार नहीं थी। उनका मन क्लासिक डांस में लगता था। लेकिन सुभाज गई की काफी मिननतों के बाद वो मान गई और उनके फिल्म हीरो सूपर हिट साबित हुई। इस फिल्म ने कमाई के रिकॉर्ड तोड़े। उस दौर में सिर्फ अमिताब के पिक्चरें ही चलती थी। मिनाक्षी भी अमिताब के साथ काम करना चाहती थी। लेकिन अमिताब के लिए उन्हें पांच साल इंतजार करना पड़ा। और फिर टीनू आनंद ने उन्हें ये मौका दिया फिल्म शेहनशा से। इसकी बाद दोनों की कई फिल्में आई जो लगातार हिट हुई। लेकिन इसी बीच एक डारेक्टर मिनाक्षी के प्यार में पड़ गए। जिनका करियर बनाने वाली भी मिनाक्षी ही थी। डारेक्टर राजकुमार संतोशी अपनी फिल्मों में सिर्फ मिनाक्शी को ही साइन करते थे और मौका पाकर उन्होंने मिनाक्शी से अपने इश्क काई जाहार भी कर दिया लेकिन मिनाक्शी ने उनकी मुहबत कबूल नहीं की लेकिन फिल्मे करती रही घायल घातक और दामिनी उनकी एहम फिल्म में रही घातक फिल्म की पार्टी में एक सहेली के जरिये उनकी मुलाकात एक शक्त से हुई जो उनके काफी करीब आ गया था कहा जाता है कि मिनाक्षी ने अमेरिका में रहने वाले इवेस्मेंट बैंकर हरिश मैसोर से गुपचुपच शादी की और फिल्मों में काम करती रही ये बात उनके परिवार को भी नहीं पता थी लेकिन जब उनके रिलेशनशिप से जुड़ी बाते उठने लगी तो मिनाक्षी ने सब कुछ छोड़ शादी के बाद अमेरिका में बसने का फैसला कर लिया और फिर कभी वापस नहीं आई एक साल बाद वो शेकर सुमन के शो में बता और गेस्ट नजर आई ग्रस्ती सम्हालने के लिए मिनाक्षी ने अपना करियर छोड़ दिया तमिल परिवार से संबंद रखने वाली मिनाक्षी दिल्ली में पली बड़ी मुंबई में काम किया और अमेरिका में शादी कर बस गई सालों बाद जब इंडस्ट्री में दिखी तो कहते हैं लोग उन्हें पहचान भी नहीं पाए थे रिशी कपूर का भी कहना था कि वो वर्शों बाद मिली दामनी की अपनी सह अभिनेतरी मिनाक्षी शिशादरी को पहचान नहीं पाए बता दे कि उनकी आकरी फिल्म दो राहे थी जो रिलीज नहीं हुई क्लासिक डांस की शौकीन मिनाक्षी ने अमेरिका में डांस ट्रेनिंग स्कूल खोला जहां वो बच्चों को डांस सिखा दी है परिवार को एहमियत देने वाली स्टार ने चका चौंत की दुनिया को अलविदा कहे हमेशा हमेशा के लिए माया नगरी को अलविदा कह दिया था आपको हमारे ये पैकेज कैसा लगा हमें कॉमेंट बॉक्स में बताना ना भूले